DSSSB TGT में पूछे गए अहम सवालात को पिछली दो वीडियोस में डिस्कस किया जा चुका है। अगर आप लोगों ने हमारी वो क्लासेस नहीं देखी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ज़रूर देखिए। आज हम लोग मज़ीद अहम सवालों को डिस्कस करेंगे और सभी सवालों से मुतल्लिक कुछ अहम जानकारी आपको देंगे। मुसद्दस वह नज़्म है जिसके हर बंद में कितने मिसरे होते हैं? मुसद्दस के हर बंद में छः मिसरे होते हैं। तो मुसद्दस के हर बंद में छः मिसरे और रुबाई में चार मिसरे होते हैं। ठीक है, रुबाई में चार मिसरे होते हैं, ये भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, मीर अनीस का असली नाम क्या था? तो मीर अनीस का असली नाम बब्बर अली था। उर्दू का होमर इनको कहा जाता है। इब्तिदाई तखल्लुस इनका हज़ी था। बाद में इन्होंने अपने उस्ताद नासिख के कहने पे तखल्लुस अपना अनीस कर लिया। फैज़ाबाद में 1802 ईस्वी में पैदा हुए। कब? 1802 ईस्वी में ये फैज़ाबाद में पैदा हुए और इनका इंतकाल लखनऊ में हुआ था 1874 ईस्वी में। उर्दू में मरसिया के सबसे बड़े ये शायर माने जाते हैं मीर अनीस। इनके जो मरसिए हैं, नमक खान तकल्लुम है फ़साहत मेरी, इनका बहुत ज़्यादा मशहूर मरसिया हुआ है। ठीक है, इनके बारे में ख्वाजा हैदर अली आतिश कहते हैं, कौन बेवकूफ़ कहता है तुम महज मरसिया गो हो, वल्लाह सुम्मा वल्लाह तुम शायर हो और शायरी का मुक़द्दस ताज तुम्हारे ही सर पर ज़ेब देता है। साथ ही साथ आतिश ने एक और बात इनके बारे में कही थी, कही थी कि मीर खलीक का लौंडा आफतें ढा रहा है। ठीक है, इनका एक मरसिया है जिसका नाम है आ शब्बीर पे क्या आलम तन्हाई है। ये जब लखनऊ से दिल्ली पहुंचा तो शेफ्ता ने क्या कहा था पता है? उन्होंने कहा था कि मीर अनीस ने खामखा पूरा मरसिया लिख दिया, यही एक मिसरा ही काफ़ी था। अब्दुल हलीम शरर इनके बारे में लिखते हैं कि मीर अनीस ने मरसिया गोई के साथ साथ मरसिया खानी को भी एक फ़न बना दिया। तो ये मीर अनीस हैं, इनका असली नाम मीर बब्बर अली था। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी कितने हैं? तो आठ हैं। समझिए मरसिया क्या है। मरसिया लफ्ज़ रिसा से बना है जिसके माने हैं गिरिया करने के, रोने के।
मरसिया इस्तिलाह में उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी मरने वाले की खूबी बयान की जाए, लेकिन ख़ास तौर से मरसिए का इतलाक़ अब उस नज़्म पे होने लगा है जिसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत या उससे मुतल्लिक कोई वाक़या गमअंगेज़ पैराए में बयान किया जाए तो उसे हम मरसिया कहते हैं। मीर ज़मीर ने मरसिए की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए थे। पूछा जाता है कि मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी किसने मुतय्यन किए? मीर ज़मीर ने। और मरसिया को मुसद्दस की हैयत किसने अता की? सौदा ने। मरसिए के आठ अज्ज़ाए तरकीबी में पहला चेहरा, फिर सरापा, तीसरा रुखसत, चौथा आमद, पांचवा रज्ज़, छठा जंग, सातवां शहादत और आठवां बैन है। ठीक है ना। तो ये आठ अज्ज़ाए तरकीबी हैं मरसिया के। उर्दू में मरसिया निगारी की इब्तिदा कब हुई थी? सोलहवीं सदी में। उर्दू का पहला मरसिया निगार किसे माना जाता है? अशरफ बयाबानी को, जिन्होंने 1503 ईस्वी में नौ सरहार एक मसनवी लिखी थी जिसमें मरसिया के नकूस देखने को मिले थे। शुमाली हिंद का पहला मरसिया निगार किसे माना जाता है? रोशन अली को, जिन्होंने आशूरनामा लिखा था। अगला सवाल देखिए, मरसिया किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो मरसिया के बारे में सब कुछ मैंने बताया, ये नहीं बताया था कि किस ज़बान का लफ्ज़ है। तो आप सुनिए, मरसिया अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो रिसा से निकला है। रिसा के मानी क्या है? बैन करने के, आहो बुका करने के। अगला सवाल है कि मरसिया देहली मरहूम ये किसने लिखा था? तो ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा था। मरहूम दिल्ली कॉलेज किसने लिखा था? तो मौलवी अब्दुल हक ने लिखा था मरहूम दिल्ली कॉलेज। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल को, मिर्ज़ा दबीर की सन पैदाइश क्या है? देखिए मीर अनीस को तो आपने जान लिया कि वो पैदा हुए थे 1802 ईस्वी में फैज़ाबाद में। अब दबीर कब पैदा हुए थे? तो एक साल बाद 1803 ईस्वी में। कहाँ पे? दिल्ली में पैदा हुए थे। याद रखिएगा, मिर्ज़ा दबीर लखनऊ में या फैज़ाबाद में नहीं, दिल्ली में पैदा हुए थे। और इनका इंतकाल कब हुआ था? मीर अनीस के एक साल बाद 1875 ईस्वी में। ठीक है, वालिद का नाम इनके था मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन, इनके उस्ताद का नाम था मीर ज़मीर। ठीक है ना। इनके जो इनकी जो मरसिया के लिए जो जिल्दें हैं, मरसिया की जो जिल्द है जिसमें इनके सभी मरसिए जो कि 20 जिल्दों पे मुश्तमिल है, उसका नाम क्या है? तो इनके मरसिए का मजमुआ 20 जिल्दों पे मुश्तमिल है जिसका नाम है दफ्तर मातम। ठीक है, दफ्तर मातम मिर्ज़ा सलामत अली दबीर का मरसियों का मजमुआ है जिसमें उनके सारे मरसिए जमा हैं। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल कि दीनो सियासत किसकी नज़्म है? तो अल्लामा इकबाल की नज़्म है। अल्लामा इकबाल के चार शेरी मजमूए हैं। पहला है बाग़ दरा, उसके बाद दूसरा क्या है? बाल जिब्रील, फिर ज़रब कलीम, उसके बाद अरमगान हिजाज़। ये चार शेरी मजमूए हैं। ठीक है, दीनो सियासत इन्हीं चारों में से एक में का एक नज़्म है। तो कौन सी शेरी मजमूए में दीनो सियासत इकबाल की नज़्म है, आप लोगों को कमेंट में बताना है। मतला किसे कहते हैं? तो गज़ल का जो पहला शेर होता है उसे मतला कहते हैं। गज़ल का जो सबसे अच्छा शेर होता है उसको हम बैतुल गज़ल, बैतुल गज़ल या फिर बैतुल गज़ल कहते हैं। इसका एक और नाम है शाह बैत। ठीक है, गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस या कलमी नाम इस्तेमाल करे उसको हम मक्ता कहते हैं। गज़ल का दूसरा शेर भी अगर हम काफ़ी और हम रदीफ़ हो तब उसको हम हुस्न मतला कहेंगे। ठीक है ना। अगले सवाल में गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है औरतों से हुस्न इश्क की बातें करना। गज़ल के तमाम मिसरे एक ही वज़न में और एक ही बहर में होते हैं। याद रखिएगा, गज़ल की जो खसूसियत है वो क्या है? ईजाज़ व इख्तिसार है। गज़ल में कम से कम पाँच शेर होते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अशार की कोई कैद नहीं है। चलो, तो यहाँ पे गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, आपने जान लिया। आगे बढ़ते हैं। उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर किसे कहा जाता है? देखिए, उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर कुली कुतुब शाह हैं। लेकिन अगर आपसे सवाल इस तरह से बदल के पूछ दे कि मसूद हुसैन रिजवी के मुताबिक शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर कौन है, तो शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर सदरुद्दीन मोहम्मद फ़ायज़ हैं। तो फ़ायज़ को शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर माना है मसूद हुसैन रिजवी ने। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। फ़ानी बदायूनी ने पहली गज़ल कब कही थी? अब देखो, फ़ानी बदायूनी ये बहुत ही अहम नाम है, इनको समझिए। इनका इनका जो इनका जो लक़ब है वो यासियात का इमाम इनको कहा जाता है। अट्ठारह सौ उन्नासी में पैदा हुए थे और उन्नीस सौ इकतालीस में इनका इंतकाल हुआ था। पहले तखल्लुस इनका शौकत हुआ करता था क्योंकि इनका असली नाम शौकत अली ख़ां है। बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस फ़ानी कर लिया।
ठीक है ना। इन्होंने अपनी पहली जो गज़ल कही थी वो 1890 में कही थी। कब? 1890 में। और फ़ानी ने अट्ठारह में अपना पहला दीवान मुरत्तब कर लिया था, लेकिन उनके वालिद ने उसे गुस्से में आके जला दिया था। उसके बाद इन्होंने अपना तखल्लुस अट्ठारह सौ निन्यानवे में फ़ानी कर लिया और 1906 से लेकर के 1917 तक लगभग 11 साल ये शायरी से दूर रहे। उसके बाद शायरी में आए तो छा गए। फ़ानी की गज़ल की खसूसियत क्या है? क़ुनूतियत इनके गज़ल में पाई जाती है। उसके बाद इनका एक दीवान चोरी भी हो गया था 1906 में, जब फ़ानी अलीगढ़ में थे तो उनका दूसरा दीवान, पहला दीवान तो उन्होंने अट्ठारह सौ अंठानवे में जला दिया था, दूसरा 1906 में अलीगढ़ में चोरी हो गया था। तो इनका जो, इनकी जो पहली गज़ल इन्होंने कही थी 1890 में कही थी। कौन सा जो मरसिया के अज्ज़ा तरकीबी में शामिल है? मरसिया की आठ अज्ज़ा तरकीबी हमने चेहरा, सरापा, रुखसत आमद, रज्ज़, जंग, शहादत और बैन बताया था। तो ये जो शहादत है ये मरसिया का जुज़ है, जबकि तशबीब और गुरेज़ ये दोनों कसीदा के जुज़ हैं, और मतला तो होता है गज़ल में, ठीक है। बाकी असनाफ़ शेरी सुखन में भी मतला होता है, लेकिन आमतौर से हम गज़ल कहते हैं। तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा किस साल में हुई? तो 1935 में कुछ हिंदुस्तानी तालिब इल्म जो लंदन में रहते थे, सज्जाद ज़हीर, मुल्क राज आनंद, डॉक्टर ज्योति घोष वगैरह ने नानकिंग रेस्टोरेंट में इसका मैनिफेस्टो तैयार किया था तरक्की पसंद तहरीक का। और फिर इसकी पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस लखनऊ में हुई थी 1936 में, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। अगला सवाल है कि मजमुआ नज़्म गालिब में शामिल नज़्में हाली ने कहाँ पढ़ी थी? तो अंजुमन पंजाब के मुशायरों में पढ़ी थी। देखो, अंजुमन पंजाब के मुशायरों में इन्होंने चार नज़में पढ़ी थी। कौन कौन सी पढ़ी थी? तो पहला तो इन्होंने बरखारुत पढ़ी थी। बरखारुत किसकी नज़्म है? हाली की है। बरखारुत के अलावा इन्होंने निशात उम्मीद, हुब्बे वतन और मुनाज़रा रहम व इंसाफ, ये चार नज़में अंजुमन पंजाब के मुशायरों में हाली ने पढ़ी थी, जिनको मजमुआ नज़्म हाली में शामिल किया गया है। तो पहला वाला ऑप्शन सही होगा।
इकबाल के किस मजमुए में नज़्म मिर्ज़ा गालिब शामिल है? तो इनका जो पहला शेरी मजमुआ है बाग़ दरा, उसमें नज़्म मिर्ज़ा गालिब शामिल है। बाग़ दरा में कौन और अहम अहम नज़में शामिल हैं? तो हिमालय शामिल है, शमा व परवाना शामिल है, तस्वीर दर्द, नाले फ़िराक। नाले फ़िराक इन्होंने अपने एक प्रोफेसर प्रोफेसर अर्नाल्ड की याद में लिखा था, नाले फ़िराक। तराने हिंदी जी जो हम गाते हैं ना सारे जहाँ से अच्छा, ये तराने हिंदी भी बाग़ दरा में शामिल है। शिकवा और जवाब शिकवा दोनों नज़में बाग़ दरा में शामिल है। शमा व शायर और तुलू इस्लाम, ये सभी नज़में भी बाग़ दरा में शामिल है। इनका पहला शेरी मजमुआ है बाग़ दरा, जिसमें नज़्म मिर्ज़ा गालिब शामिल है। मसनवी यूसुफ जुलेखा किसकी है? तो ये मीरा हाशमी की है। मीरा हाशमी की मसनवी यूसुफ जुलेखा है। शौक लखनवी की ज़हर इश्क है। वाजिद अली शाह ने कोई मसनवी नहीं लिखी, लेकिन इनका राधा कन्हैया ड्रामा मशहूर है। मुल्ला वजी की कुतुब मुश्तरी है मसनवी। गोलकुंडा की पहली तबाज़ाद मसनवी जिसे करार दिया जाता है। गज़ल बजा तौर पर उर्दू शायरी की आबरू है, ये जो कौल है किसका है? अब देखिए ये जो कौल है रशीद अहमद सिद्दीकी का है। अब यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि गज़ल से मुताल्लिक़ जो मशहूर अकवाल हैं, जो कि अक्सर आपसे इम्तिहान में पूछे जाते हैं, वो आपको मैं बता दूँ। तो गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, आपने जाना रशीद अहमद सिद्दीकी का। इसके अलावा रशीद अहमद सिद्दीकी कह रहे हैं कि गज़ल जितनी बदनाम है उतनी ही मुझे अजीज़ है, और गज़ल शायरी नहीं तहज़ीब भी है। ये सभी स्टेटमेंट रशीद अहमद सिद्दीकी के हैं। गज़ल मुख्तलिफ़ फूलों की माला है, गज़ल शायरी नहीं इतरे शायरी है, और गज़ल इंतहाओं का एक सिलसिला है। ये फिराक गोरखपुरी का तीनों स्टेटमेंट है। गज़ल का खमीर इश्क मोहब्बत है, ये शिबली नोमानी का कौल है। गज़ल नकाब पोश आर्ट है और चावल पर कुल हुवल्लाह लिखने का आर्ट है, ये भी ये किसका है? आले अहमद सरूर का है। इसके अलावा आले अहमद सरूर का कौल गज़ल बड़ी काफिर सिन्फ़ सुखन है, काफ़ी मशहूर है। कलीमुद्दीन अहमद ने गज़ल के बारे में कहा कि गज़ल नीम वहशी सिन्फ़ शायरी है, जबकि हाली कहते हैं कि गज़ल बेवक्त की रागनी है। तो ये सब गज़ल से मुतल्लिक अकवाल जो अक्सर पूछे जाते हैं मैंने आपको बता दिए। चलिए, रूह कायनात ये शेरी मजमुआ किसका है? तो रूह कायनात जो शेरी मजमुआ है ये फिराक गोरखपुरी का है।
फिराक गोरखपुरी असली नाम इनका क्या है? रघुपति सहाय है। 28 अगस्त अठारह सौ छियानवे में ये पैदा हुए और उन्नीस सौ बयासी में इनका इंतकाल हुआ। इनके जो शेरी मजमुए हैं उनमें तोहफ़ खुशतर है पहला इनका शेरी मजमुआ फिराक का। शोले साज है, रूह कायनात है, जो कि आपसे पूछा है रूह कायनात, ये फिराक का है। इसके अलावा मशाल रूप इनकी रुबाइयों का मजमुआ है। गुले नगमा बहुत ज़्यादा मशहूर है, इन पे इनको ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। गुले नगमा इनका शेरी मजमुआ है, उन्नीस सौ उनसठ में शाया हुआ था। इसके अलावा हज़ार दास्तान, गज़लिस्तान, शेरिस्तान, धरती की करवटें, ये सब इनकी अहम तसानीफ़ हैं। इनकी नसरी तसनीफ़ की बात करें तो हाशिए के नाम के नाम से इनकी एक तनकीदी तसनीफ़ है और इसके अलावा उर्दू की इश्किया शायरी भी इनकी एक नसरी तसनीफ़ है। मन आनम इनके ख़ुतूत का मजमुआ है, ठीक है, मन आनम इनके ख़ुतूत का मजमुआ है और उन्होंने उर्दू साहित्य का इतिहास ये भी लिखा हिंदी में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। मीर हसन की मसनवी का क्या नाम है? तो सेहरुल बयान, ये मीर हसन की मसनवी है, इसमें बामुसम्मा इसको कहते हैं। उर्दू की सबसे ज़्यादा मशहूर और मकबूल मसनवी है सेहरुल बयान। फ़ानी बदायूनी का पूरा नाम शौकत अली ख़ां था, यासियात का इमाम इनको कहते हैं फ़ानी बदायूनी को। अंजुमन पंजाब कब कायम हुई थी? तो अट्ठारह सौ पैंसठ में, जिसमें हाली ने अपनी चार नज़में जो बरखारुत, हुब्बे वतन, मुनाज़रा रहम व इंसाफ और एक और थी निशात उम्मीद, ये चार नज़में हाली ने पढ़ी थी। आदिल शाही ख़ानदान की सल्तनत का आगाज़ किस सन में हुआ था? तो चौदह सौ नब्बे ईस्वी में। अलीगढ़ तहरीक किस सदी में शुरू हुई थी? उन्नीसवीं सदी में। उन्नीसवीं सदी में अलीगढ़ तहरीक सर सैयद अहमद ख़ान ने शुरू की थी। बहमनी सल्तनत का ज़वाल किस सन किस सदी में हुआ था? तो पंद्रहवीं सदी में बहमनी सल्तनत का ज़वाल हो गया था। दिल्ली का दबिस्तान शायरी ये किसकी तसनीफ़ है? नूरुल हसन हाशमी। लखनऊ का दबिस्तान शायरी किसकी है? तो लखनऊ का दबिस्तान शायरी जो है ये प्रोफेसर अबुल्लैस सिद्दीक की है। लखनऊ का दबिस्तान शायरी किसकी तसनीफ़? प्रोफेसर अबुल्लैस सिद्दीक।
अल्लामा शिबली नोमानी के मज़ामीन किस नाम से शाये हुए? तो मकालात शिबली के नाम से शाये हुए थे। अगले सवाल में दो अदबी स्कूल, ये किसकी तसनीफ़ है? तो अली जवाद ज़ैदी की है। अली जवाद ज़ैदी की और भी तसानीफ़ है, जैसे उत्तर प्रदेश में उर्दू मरसिया निगारी अली जवाद ज़ैदी की ही है। यारों देहलवी मसनवी गो, ये भी अली जवाद ज़ैदी की है। सिलसिला और हम कबीला, ये भी अली जवाद ज़ैदी की है। मोहम्मद शाह तुगलक ने किस सदी में दक्कन को पाए हुकूमत या पाए तख्त बनाया था? तो चौदहवीं सदी में, ठीक है। दौलताबाद उसने अपनी राजधानी को परिवर्तित कर दिया था। सर अब्दुल कादिर किस रिसाले के मुदीर थे? तो रिसाला मखज़न के मुदीर थे सर अब्दुल कादिर। तो उर्दू के हमने सभी अहम सवालात कर लिए, बाकी और सवालात हैं जो कि आपके टीचिंग एप्टीट्यूड के हैं, वो भी हम करा देंगे। आज के लिए इतना ही बस, मिलते हैं हमारी अगली क्लास में।